नमस्कार, आज की कविता है उत्साह। यह कविता श्री सूर्यकांत जी के द्वारा लिखी गई है और जिन्हें दूसरे नाम से निराला जी भी पुकारा जाता है। इस कविता में नया जीवन देने की प्रेरणा देने को वह बादलों से कहता है कवि। कवि क्या कहता है कि हे बादल तुम गरजो, घेर घेर घोर गगन धराधर ओ। यहाँ पर गगन का तात्पर्य है आकाश से। कवि बादलों से गरज गरज कर बरसने को कहता है और सारे संसार को नया जीवन देने की आह्वान करता है। तुम गरजो यानी तुम आवाज़ करो और आकाश को घेर करके मूसलाधार वर्षा करो, यह भी कहता है। फिर वह कहता है कि ललित ललित काले घुंघराले बाल कल्पना कैसे पाले। कहता है कि हे बादलों तुम अत्यंत सुंदर हो, तुम्हारा स्वरूप सुंदर काले काले बालों के समान है। बाल भी कैसे, जैसे छोटे बच्चों के घुंघराले बाल होते हैं, अबोध बालकों के बाल घुंघराले जो होते हैं उसी के समान तुम्हारा स्वरूप है, तुम्हारा रूप जो है वह काले घुंघराले बालों के समान है। विद्युत कवि उर में कवि नवजीवन वाले, तुम्हारे हृदय में, उर यानी हृदय में बिजली है और तुम उसकी शोभा से सुंदर दिखाई देते हो, तुम्हारी शोभा जो है बिजली से सुंदर है। वज्र छिपा नूतन कविता फिर भर दो, तुम्हारे भीतर जो शक्ति छिपी हुई है, तुम्हारे भीतर अपार शक्ति है जिसमें बिजली चमकती है, तो तुम्हारे भीतर जो शक्ति है उससे संसार को नवीन प्रेरणा दो और एक नया जीवन भी संसार को देने की कृपा करो। यह बादलों से कहा गया है। बादलों तुम गरजो और गरज करके सभी लोगों में नया जीवन भर दो। विकल विकल उन्मुन थे उन्मुन। विकल विकल का तात्पर्य क्या है? विकल का तात्पर्य है व्याकुल होना, उन्मन यानी अनमना या उदास होना। जब हम उदास हो जाते हैं तो विकल बेचैन हो जाते हैं और यहीं पर बताया है कवि ने। कवि कहता है कि हे बादलों तुम्हारी जो तुम नया जीवन दो, किसको दो? जो विकल लोग हैं, व्याकुल लोग हैं, जो बेचैन हो रहे हैं और अपने जीवन में आने वाले दुखों से या वर्तमान के दुखों से उदास जो लोग हैं उन्हें तुम एक नया जीवन दो। विश्व के निदाघ के सकल जन, विश्व के निदाघ के यानी निदाघ का तात्पर्य यहाँ पर क्या है? गर्मी का ताप। सारे संसार में गर्मी से जो लोग परेशान हैं, उसके ताप से जो परेशान हैं, तप्त हुई गर्मी से जो परेशान हैं, उनकी तुम सारे दुखों को दूर कर दो, उनके सभी दुखों को दूर करके उनमें एक नए जीवन का संचार कर दो और तपी हुई धरती को तुम शीतलता भी दो। शीतलता यानी ठंडक प्रदान करो। तो फिर से वह कहता है कि आए अज्ञात दिशा से अनंत के घन। अनंत के घन यानी बहुत सारे जो अनंत होता है आकाश, घन यानी बादल। जो हमारा आकाश है वह अनंत है और उसका कोई अंत नहीं है। वहाँ से जो बादल आए हैं उनकी दिशा का हमें पता नहीं है। और तप्त धरा जल से फिर शीतल कर दो। बादलों से फिर कहता है कि हमारी जो गर्मी, गर्म धरती है, जो जल रही है गर्मी के ताप से, उसे तुम शीतल कर दो। हे बादल गरज कर बरसो और धरती को शीतलता प्रदान करो। यहाँ पर कवि ने बादलों को मानव जीवन को हरा भरा करने वाला माना है। कवि कहता है कि मानव जीवन को हरियाली से भर देगा और हमारी जो फसल है वह भी बादलों पर जो है आधारित है और सारे प्राणी जब फसल अच्छी होती है तो उससे सुख प्राप्त करते हैं। बादल जो लोगों की प्यास होती है, यानी कि जहाँ पर जल स्रोत होते हैं उनमें भी हमारे पानी आ जाता है जब बादल बरसते हैं, तो यह भी लोगों की उम्मीदों को पूरा करता है। इसमें बात करें अगर हम बोली की, यानी कि विशेषता की बात करें इस कविता की, तो यहाँ पर खड़ी बोली का प्रयोग किया गया है, तत्सम शब्दावली का प्रयोग किया गया है और अनुप्रास मानवीयकरण अलंकार का भी प्रयोग किया गया है। मानवीयकरण अलंकार की हम बात करें तो यहाँ पर बादलों को मानव से तुलना करके कवि ने बताया है। विशेषता एक इसकी यह भी है कि बादलों को प्यास और पीड़ित जो लोग हैं उनके कष्ट को दूर करने वाला, उनकी इच्छाओं को पूरा करने के लिए आह्वान जो है किया गया है, इसलिए यह कविता एक आह्वान गीत है। और साथ में मैंने अब मैं आपको बताया कि इसमें शिल्प सौंदर्य की बात करें तो इसकी भाषा जो है खड़ी है, तत्सम शब्दावली का प्रयोग किया गया है, लयात्मकता जो है उसमें इसमें सृष्टि हुई है लयात्मकता की, यानी लय है एक। लय कैसे है? बादल गरजो, यानी गा सकते हैं हम इसे। घेर घेर घोर गगन धारा धरो, ललित ललित काले घुंघराले बाल कल्पना कैसे पाले, विद्युत छवि उर में कवि नव जीवन वाले, वज्र छिपा नूतन कविता फिर भर दो, बादल गरजो विकल विकल उन्मन थे उन्मन विश्व के निदाग के सकल जन, आए अज्ञात दिशा से अनंत के घन, तप्त धरा फिर से जल से फिर शीतल कर दो बादल गरजो। तो यहाँ पर हम इसे गा सकते हैं। तो इस कविता में हमें लयात्मकता जो है वह दृष्टिगोचर होती है। पुनरुक्ति प्रकाश और उपमा अलंकारों का भी यहाँ पर प्रयोग किया गया है।
कवि ने बादलों का आह्वान किया है कि अपने जल से धरती को नया जीवन दें, सारे संसार को नया जीवन प्रदान करें। बादलों को सुंदर काले घुंघरालों के समान बताया है। तो यहीं पर हम देख सकते हैं कि यहाँ पर उपमा अलंकार जो है उसका प्रयोग हुआ है। साथ ही हम देख सकते हैं कि कविता को लय जो है एक प्रदान कर रहे हैं और सारा जीवन जो है संसार का उसे परिवर्तित करने के लिए बादलों का आह्वान कवि यहाँ पर कर रहा है। और ये कविता जो है आपके पाठ्य पुस्तक क्षितिज भाग दो में संकलित की गई है। रचयिता का मैंने पहले भी नाम बताया था, श्री सूर्यकांत जी त्रिपाठी निराला इसके रचयिता हैं। और लोगों की आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए यहाँ पर घन का आह्वान किया गया है। घन यानी बादलों का आह्वान किया गया है। बादलों को उन्होंने नए अंकुर के लिए विध्वंस और क्रांति चेतना को संभव करने वाला माना है। वे कहता है कि नया अंकुर जो है वह भी बादलों से आएगा और एक नई चेतना जो है लोगों में वह भी बादलों के द्वारा ही आएगी। यहाँ पर हमने कविता में निहित भावार्थ को देखा और अगर एक प्रश्न की बात करें तो कवि ने किसका आह्वान किया है और क्यों किया है, तो कवि ने आह्वान किया है बादलों का, इसलिए किया है ताकि संसार में नई चेतना को फिर से लाया जा सके। बादल धरती को हरा भरा बनाते हैं और कवि जो है कविता में यही बात कहने की प्रेरणा प्रदान करने को कहते हैं बादलों से। एक और प्रश्न इस प्रकार से आ जाता है कि बादलों को किसके समान सुंदर माना गया है? बादलों को बालों के समान सुंदर माना गया है। बादलों के हृदय में किस प्रकार की शोभा छिपी हुई है? तो बादलों के हृदय में बिजली की शोभा छिपी हुई है, वज्र की शोभा छिपी हुई है। बादल बादल मानव जीवन को कवि को क्या क्या प्रदान करते हैं? तो उन्हें हरियाली प्रदान करते हैं, साथ ही जल भी प्रदान करते हैं। पूरी धरती के लोग किस कारण व्याकुल और बेचैन हो रहे थे? तो हम इसकी बात करें तो बेचैन और व्याकुल किस कारण है? गर्मी के तेज ताप के कारण सारी धरती के लोग व्याकुल और बेचैन हैं। बादल किधर से आकर आकाश में छा जाते हैं? बादल अनंत दिशा से आकर के आकाश में छा जाते हैं। कवि बादलों से बरसकर क्या करने को कहता है? बादलों से बरसकर मानव जीवन को जो तप्त हो चुका है उसे शीतलता प्रदान करने के लिए कहता है, उसे कुछ ताप से मुक्ति प्रदान करने के लिए कहता है कि तुम हमारी जो धरती है जो आग से जल रही है, गर्मी से जल रही है, उसे कुछ ठंडक प्रदान करो। सरल भाषा में हमने इस कविता को समझाने की आपको कोशिश की है और अगर आपको इसी तरह से और किसी चैप्टर्स को भी समझना है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। इसके बाद की हमारी कविता रहेगी अट नहीं रही है। Thank you for watching.